जय हिंद। इस वीडियो में लोग Adani wilmar कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, Adani wilmar अभी हाल ही में Share Market में लिस्टेड हुआ है, नया नया कंपनी है। लिस्टिंग के दिन जबरदस्त लिस्टिंग गेन तो नहीं मिला था, लेकिन एक अच्छा खासा लिस्टिंग गेन जरूर मिला था। और लिस्टिंग के बाद भी कुछ दिनों तक कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ता रहा। उसके बाद से कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग शुरू होना शुरू हुआ और उसके बाद कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। लेकिन पिछले दो ट्रेडिंग से कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ है। तो सवाल ये है कि यह तेज़ी कहाँ तक देखने को मिल सकती है, क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। इन्हीं सब सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में दूंगा एकदम आसान भाषा में। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट बोर्ड पर लेकर चलते हैं, सारी बातें आपको वहीं समझाऊंगा। सबसे पहले आप देखेंगे कि जो कंपनी Adani wilmar उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था और यह एक अडानी ग्रुप का हिस्सा है, आपको यह पता है। यह जो कंपनी है लीडिंग एफएमसीजी फूड कंपनी है। एफएमसीजी कंपनी उसको कहते हैं जो खाने पीने की चीज़ें बनाती हैं। इस सेक्टर की जो दिग्गज कंपनी उसमें डाबर का नाम आता है, आपने जरूर सुना होगा। लेकिन यह जो कंपनी Adani wilmar आने वाले समय में डाबर को अपने से नीचा कर देगी, इतना आप भरोसा रखिए। इस वीडियो को देखने के बाद आपको यकीन हो जाएगा। अभी ये कंपनी एडिबल ऑयल यानी कि खाने पीने का तेल, गेहूं, चावल, आटा, यही सब कंपनी बनाती है। एफएमसीजी कंपनी तो खाने पीने से रिलेटेड चीज़ें बनाएगी। अब समझिए, अभी कंपनी का मार्केट कैप है उनचास हज़ार तीन सौ तीन करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी है, मतलब लार्ज कैप कंपनी है। शेयर प्राइस देखेंगे तीन सौ नवासी रुपया। अभी जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो तीन सौ नवासी रुपया हो सकता है। जब आप, आप इस वीडियो को देखेंगे तो शेयर प्राइस दो रुपया ऊपर या नीचे हो चुका रहेगा, तो उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। इसमें अभी अप ट्रेंड ग्राफ चालू है, मतलब शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ है। हाई देखेंगे, हाई लगा चुका है चार सौ बीस रुपये का। या हाई देखिए लिस्टिंग के दिन का हाई नहीं है, जब यह इशू जब इसका आईपीओ आया था तो इशू प्राइस था इसका दो सौ तीस रुपया, और जब लिस्टिंग हुआ Share Market में यह कंपनी तो उस दिन जब लिस्टिंग मिला दो सौ चौहत्तर रुपया शेयर प्राइस बढ़कर हो गया, अर्थात दो सौ तीस रुपया इसका प्राइस रखा गया था। जब कंपनी Share Market में लिस्ट हुई तो इसका प्राइस बढ़कर दो सौ चौहत्तर रुपया हो गया। मतलब बहुत अच्छा नहीं, लेकिन एक अच्छा खासा इसमें लिस्टिंग इन लोगों को जरूर मिला जिन लोगों ने भी इसमें आईपीओ में पैसा लगाया था। और ये लिस्टिंग कब हुआ था? आठ फरवरी को हुआ था। अब समझिए, बहुत सारे लोग आईपीओ के लिए अप्लाई करते हैं, सबको तो आईपीओ में अलॉटमेंट मिलता नहीं है। तो बहुत सारे लोग आईपीओ में आने के बाद जब कंपनी Share Market में लिस्ट हो जाती है उसके बाद कंपनी के शेयर को बाई कर लेते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने लिस्टिंग के बाद इस कंपनी के शेयर को बाई किया और उसके बाद जब बाई करना लोगों ने चालू, क्योंकि लोगों को इस कंपनी पर भरोसा था, कंपनी ठीक है, फंडामेंटली भी ठीक है और इसका बिजनेस मॉडल भी ठीक है, तो इसीलिए लोगों ने इसमें जम के पैसा लगाया कंपनी के Share Market में लिस्टेड होने के बाद। उसके बाद जब बाइंग प्रेशर अधिक बढ़ा तो कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ना चालू हुआ और दो सौ चौहत्तर रुपये से बढ़कर आया चार सौ बीस रुपया तक। यहाँ देखेंगे लिस्टिंग हुआ था दो सौ सत्तर रुपया पर, यहाँ पर लोगों ने बाई करना शुरू किया और दो सौ सत्तर से बढ़कर हो गया चार सौ बीस रुपया कंपनी का शेयर प्राइस। और यह जो हाई लगाया चार सौ बीस रुपये के दस फरवरी का हाई लगाया। समझिए आठ फरवरी को लिस्ट हुआ और दस फरवरी को इसने हाई लगाया। दो तीन दिन में मतलब ज़बरदस्त इसका शेयर प्राइस बढ़ा। इसके बाद यहाँ से लोगों ने प्रॉफिट बुक करना शुरू किया, शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। तो वह जब डाउन जाने लगा तो अभी जाकर दो तीन दिनों से इसके प्राइस में रिकवरी होना शुरू हुआ है। समझेंगे ये जो डाउन जाने लगा इसके पीछे क्या क्या कारण थे। सबसे पहले तो शॉर्ट टाइम के लिए शॉर्ट टाइम के लिए इसमें प्रॉफिट बुकिंग हो रहा था, जिसको अच्छा खासा मुनाफा हो गया, वो लोग निकलने चाह रहे थे, निकल गए।
लेकिन शॉर्ट टाइम के लिए जब भी कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग तो उससे घबराना नहीं चाहिए, अगर आपका research एनालिसिस ठीक है और कंपनी का फंडामेंटल ठीक है तब। फिर भी जब शेयर प्राइस नीचे जाने लगा तो बहुत सारे लोग घबरा कर भी इसके शेयर को बेचने लगे, जैसा कि अमूमन जो नए लोग आते हैं खासकर वो इस तरह की गलती करते हैं। दूसरा देखेंगे तो रसिया यूक्रेन वार के चलते मार्केट का सेगमेंट ठीक नहीं था, इसके चलते भी कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ लुढ़का। लेकिन अब जो शेयर प्राइस में उछाल आया है तो नीचे लुढ़कने का अभी फिलहाल चांस कम है, क्योंकि इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट आप देखेंगे तो इसके क्वार्टर बेसिस पर जो नतीजा हैं वो भी ठीक आए हैं। रेवेन्यू देखिए क्वार्टर थ्री में कंपनी का जो रेवेन्यू बढ़ा है, क्वार्टर टू में था तेरह हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ और वहाँ से बढ़कर क्वार्टर थ्री में चौदह हज़ार चार सौ पाँच करोड़ हो गया है, मतलब अच्छा खासा रेवेन्यू बढ़ा है। और प्रॉफिट देखेंगे तो एक सौ अड़सठ करोड़ का प्रॉफिट था क्वार्टर टू में, क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया दो सौ बीस करोड़ का। प्रॉफिट भी अच्छा हुआ है कंपनी को। अर्निंग पर शेयर में भी जबरदस्त बढ़ोतरी हुई, एक रुपये साठ पैसा से बढ़कर एक रुपये पचासी पैसा हो गया सिर्फ तीन माह में। मतलब क्वार्टरली बेसिस पर गए तो कंपनी का कामकाज, कंपनी का बिजनेस अच्छा रन कर रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे तो अब जब क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आया है तो शेयर प्राइस तो ऊपर जाएगा ही जाएगा, इसका संभावना बहुत प्रबल है। यहाँ देखिए रेजिस्टेंस लेवल है तीन सौ पंचानवे रुपया, जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है जिसको आर वन कहते हैं, और दूसरा जो रेजिस्टेंस लेवल है चार सौ दस रुपये का। अभी शेयर प्राइस कहाँ है? अभी है तीन सौ मान लीजिए नब्बे रुपया, और अभी जब चार सौ दस रुपये के लेवल को पार कर जाएगा, उसके ऊपर चला जाएगा, तब माना जाएगा कि इस कंपनी का जो हाई है चार सौ बीस रुपये, इसको भी अब पार कर जाएगा और एक नया हाई बनाएगा, जिसकी संभावना बहुत है। और सपोर्ट लेवल है तीन सौ पैंसठ रुपये, हालांकि कंपनी का शेयर प्राइस नीचे आएगा इसका उम्मीद कम है। और दूसरा जो इसका सपोर्ट लेवल है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल तीन सौ इक्यावन रुपया है, लेकिन फिलहाल सपोर्ट लेवल यहाँ उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप वॉल्यूम देखेंगे तो एक एक दिन में दो दो करोड़ इसमें वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है, इसलिए जब इसमें एक अच्छी खासी रिकवरी देखी जा रही है, वॉल्यूम अच्छा खासा क्रिएट हो रहा है, तो जो बिरासी परसेंट कम्युनिटी सेगमेंट है इसको बाई करने के लिए कह रहे हैं, बिरासी परसेंट लोग नया बाई करने के लिए कह रहे हैं, और चार परसेंट लोग ऐसे हैं जो होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। तो जब पहले आप इस कंपनी के शेयर को बाई करेंगे तभी ना होल्ड करेंगे। और ये जो चौदह परसेंट लोग सेल करने के लिए कह रहे हैं, ये वो लोग हैं जो चार सौ बीस रुपये के करीब उन्होंने शेयर बाई किया था, इसके बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। तो अब जब शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ है, मान लीजिए तीन सौ नब्बे के आसपास है और ऊपर जा रहा है, तो उनको प्रॉफिट होगा। तो ये चौदह परसेंट लोग यह कह रहे हैं कि अगर आपको प्रॉफिट हो जाता है तो आप निकल जाइए, लेकिन मैं आपको यह कह रहा हूँ कि अगर आपको प्रॉफिट होता है फिर भी आप कंपनी में बने रहिए। अब समझिए इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो इसमें प्रमोटर्स हैं सतासी पॉइंट नौ चार प्रतिशत। आपको पता है कि सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक किसी कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग पचहत्तर परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, लेकिन अभी चूंकि यह न्यूली लिस्टेड कंपनी है Share Market में, तो धीरे धीरे इसका प्रमोटर्स का होल्डिंग घटेगा, प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी कम करेंगे और कम करके पचहत्तर परसेंट से थोड़ा कम आएंगे, तो धीरे धीरे प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसमें कम होने वाली है। पब्लिक के पास फिलहाल आठ पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी है और एफ आई आई वालों की भी हिस्सेदारी है। चूँकि अडानी ग्रुप का हिस्सा है कंपनी, अडानी बहुत बड़ा कंपनी है, तो जाहिर सी बात है इसमें फॉरेन वाले तो होंगे ही। डी आई आई वालों की हिस्सेदारी है वन पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत। अब समझिए मैं इंस्टाग्राम पर आ गया हूं, अगर आपको मुझसे पर्सनली जुड़कर कोई सवाल पूछना है, आपको कुछ कुछ जानना है तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में मिल जाएगा और उसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। अगर इस पार्टिकुलर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे जरूर पूछें, मैं comment में उसका रिप्लाई दूंगा या इंस्टाग्राम पर भी मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।